हेलो स्टूमेंट्स, वेलकम टू इच्ट स्टैदीज, आसा कोच्ची समस्ती भलार थिबो ओ एंट्रेंस एग्जाम्पें प्रिपेरेशन जोर्स्वरे चलाई थिबो आज़रो क्लासरे आमें मेत्र आगोटे सेट्टे प्राक्टिस कोरिवा, जोटा हुची तमारो प्राक्टिस सेट नमबर तेल, अल्रेडी तमारो नौट प्राक्टिस सेट कम्प्रिटी जीजी, जो मने भी क्लासेस करनो, चैनल लो प्लेलिस्ट को पलेवो, सेटी गोडे सेक् प्रोवाइड इच चिल्रेन विद ए सेंटिमेटर ग्रीड पेपर एंड ए पेर ओफ सीजर्स ती वांट देम तो एक्स्प्लोर हाव तू डायमेंशिनल सेफ इन वी फॉल्डेड इन्टो ए थ्री डायमेंशिनल अब्जेक्ट ओके वीच अब दा फॉलोईग कॉंसेप्ट आ आम है थ्री डेमेंशिनल फिगर कोंवर्ट कुरताओ इस तो मरोगा नेर्म गत्स अंप्रों मनें अगला ओके स्क्रेक्षे नंबर नुमबर थू ना मूविंट नुग्स्च क्षेष्षिन नुग्स्ट कॉराँ च्चिन नुमार थू कोंदी इचि if to adjacent side of a square paper are decreased by 20 cm sorry 20% and 40% respectively by what percentage does the new area decrease okay तो एब देखो आमको करना कौन देची दीटा adjacent गोटे square ते ओछी square रो तारो adjacent side रो let suppose a side रो गोटे side केते decrease कोला तमारो 20% decrease कोला आगोटे side करना तमारो 40% decrease कोला ता परेगोटे तमारो नुआ square टे form होब तो say square टे जोटा form मेला केते percent decrease हला बली पच्छारी छी okay let मैं यहीं इदी solution डाले कुछी okay तो कोणना let इच side को मोँ आजिम कोरुछी जा कोणना 100 cm रह थिले only for माने कोणना calculation easy हवा परपोज रह आओ किछी नहीं okay let let one side one side of the square one side of the square square कते नहीं आजिम कोरुछी नहीं 100 cm करेक्ट तो एबे देखो 100 cm जयते बढ़े थिला शेते बढ़े तारो area कते ही जिबो it will be therefore area will be equals to area कते हैस जिबो एड़े कते हैस जिबो एड़े कते हैसला तमारो 100 x 100 which is equals to एक दीकिना तमारो 1 2 3 4 cm square okay next कोंदी ही जिना adjacent side रे केते केते decrease कोला कोटे तमारो 20% decrease कोला आगोटे तमारो 40% decrease कोला तो जिते बढ़े 20% decrease कोरेबो तो 6 side रो लेंग्ट केते ही जिबो obviously this will be 60 and another side तमारो 20% decrease कोला तमारो 20% decrease कोरेबो आगोटे side केते ही जिबो तमारो 80 similarly आगोटे side केते decrease कोला 40% 60 okay next new area new area केते हैसला new area of square square new area केते हैसला तमारो 60 x 80 okay which is equals to तमारो 4800 ठीक ची एतिकी centimeter square तो एवे देखो आमारो original area थेला एतिकी new area थेला एतिकी तो केते decrease चला आड़ाम से काड़ दे पारिवा तो therefore reduced area करना reduced area reduced area केते हैसल जिबो तो this will be area 1 2 3 4 3 4 minus 4 8 00 okay which is equals to केते हैं तमारो 52 00 cm square क्लियर तो आमको करना percentage रिधर कर तो केते ही जिबो therefore the percentage of reduced percentage of reduction reduction केते ही जिबो तमारो percentage केते reduce कर ला this will be केते हैसल जिबो 252 00 divided by original केते थिला 1 2 3 4 into 100 correct which is equals to तमार केते हैं जिबो 52% so कोट यह ची so question number 2 रो 52 option number 2 is the correct answer clear now moving to next question next question कोड़न ची question number 3 question number 3 कोड़न दे ची देखो the ratio of the side and the height of a equilateral triangle is कहरो कहरो ratio पर ची गोटे equilateral triangle रो side divided by equilateral triangle रो height जोदी आमें करिवा तो केते हैसल जिबो वली से question number पचर ची ओके तो एवे देखो हमें जाने जोजे equilateral triangle सबु side गुड़ा सेम थाए तो करना side जोदी okay side side जोदी तमरो a unit हुए तेन height केते हैसल जिबो तो देखो वाटा एटा एटी गोटे करकी ना मुझे दूछी height जाहरो मनें ची direct करदवो otherwise इसे बस टिक के derivation करिवो किछो औरी हावा नहीं तो एटी देखो गोटे triangle equilateral triangle टेहल aaa each side करना a b c e j equilateral triangle with each side a unit okay तो एबे देखो यारो करना तमरो height पोचरी ची h तो एटा गोटे जेते में perpendicular draw कोरची तो एटा इक्वेल पार्ट्स तो डिभाइड ही जीबो तो कोणा शिला a by 2 तो इन्दा triangle एटा कुम्हों डिदूछी d in the triangle p d c मूँ कुणले की परिवी h square value के तेह सिबो h square value h will be equals to कोणना a square minus a divided by 2 whole square रो root अभर तो एबे देखो या कोले कोणना शिला solve कोरदबा कोणना शिला a square minus एटा ही गोला तोमरो a square by 4 रो root over which is equals to केते हैस जीबोना तोमरो root 3 by 2 a एटा हैसे गोला तोमरो height एबे आमको कोण पचार थेला simply side divided by तोमरो height correct side divided by height पचार थेला तो side divided by height केते हैसे गोला side अची a तमरो height हैसे ला root 3 by 2 into a a a cancel ही गोला तो यारो ratio केते हैसे ला तमरो 2 by root 3 which is equals to 2 is to root 3 तो तमको ratio केते हैसे ला ना 2 is to root 3 so question number 3 रो option number 2 is the correct answer now moving to next question next question कोणना चीदेखा question number 4 question number 4 कोण देखा find the value of this one if this equals to x पुड़ा सहज या question टे question number 4 रोहिला comment को भाई homer एटमाते comment section दे लेखी की जाने बो ज्यारो answer कोणा हिला बली now moving to next question next question कोणना चीदेखा question number 5 question number 5 question टिक्के में भी छोट्टा देखा जागते हो तो टिक्के बस answer को दियो और देखा वीच एन activity on paper folding a teacher was trying to depreciate the relation of area of parallelogram एंड दा ट्राइंगेल ओके वीच अब दा फोलोईंग बेस्ट पीट्स दा ट्रांस्फोर्मेशन ओप दा स्टेजेस ओके तो कोड़ना गोटे टीचर कौन कोर्चें देलां गोटे एरिया ओपे पारलाल ग्राम बुझे उचोंती कहा साज जरेना विद ता हेलप ओप एरिया ओफ ट्राइंगेल ओके तो एई जो तीनिता जो तमको चात्या स्टेबने अप्शन कोड़ा देची से तरो कोट रहे पेस से तमें ताको पिलामन को बुझे परिवा तो तार करेक्ट अंसर कोणे जबा कोस्चन नमबर 5 रो अप्शन नमबर 3 इस ता करेक्ट आंसर ना करचू से ते वड़ा अधिक रूप भूल कांपाई कर था है कोड़ोंची देखा दे डू नौट रेफर दा मल्टीपूल टेक्स्ट बुक एटा केवे बीबी गोटे रीजन वे नेक्स्ट करनाची देखा देयार सोचियो एकोनोमिक स्टाटस बोट इच वारो एकोनोमिक स टो करने घट쟁 गोटे कोश्टेन ने था है तंको फिला मने करना अली गा इटीरोट्स कर देयों थी तो शेर करना अधिक भूल हही था है सो क्वेश्शन कोनोमिक सि 누बर सीख्ष्ष्ष्रा सब्सेखें लिडeवा question number 6 रो option number 3 is the correct answer now moving to next question next question question number 7 question number 7 कौन दीछी देखो in the given figure करना ps equals to sq equals to s okay and angle spq equals to 54 okay then find the x रो value केते हब बबली से पचाईची तो देखो एबेटीके नोटीस करो according to question आमको कुण दीछी ना ps will be equals to sq तो जेहेतु तार बाहु गुडा समाने ले तो तार समुखी नो कोड़ो गुडा भी समाने बे तो कॉन here I can write angle spq will be equals to angle sqp correct एई कॉनोटा सोईतो एई कॉनोटा आमको समाने जिवो तो एई कॉनोटा केते हैस जिवो इस विल बी देफिनाइटली 54 डिगरी correct एथी की पो जोंतो clear next इन्द एई कुट रिएंगल तामों कॉंसिडर कॉल्डी इन ट्राइंगल कॉनना psq clear next next इन ट्राइंगल कॉनोची इन ट्राइंगल sqr ट्राइंगल ले कॉनोची तमरो sq will be equals to sr correct तो एवे देखो sq रे कॉन हेला तमरो angle sqr will be equals to angle srq कारी कीची confusion नहीं तो केते ही जिवो this will be equals to x degree एटा x होची तो डेफिनाइटली एटा भी तमरो तासो एटा समाना वो बन्या एटा हेगला तमरो x degree next now now in triangle को triangle टामों consider कोर ची p q r triangle तो p q r triangle ले देखो कौन रेकी परवी angle p plus angle q plus angle r will be equals to केते 180 degree clear angle p रवे लुकेते ची तमरो 54 degree angle q रवे लुकेते ची x plus 54 degree तो कोना चीला x degree plus 54 degree angle r केते चीना x degree equals to 180 degree यह पे अराम सही तिरो तमरो x रवे लुकेते परवो तो केते ची जिवो 2x will be equals to 2x degree will be equals to 72 degree that implies आमको x रवे लुदर का चीला x degree will be equals to 72 degree divided by 2 which is equals to 36 degree is the required answer okay the question number 7 or option number 3 is the correct answer now moving to next question next question कोना ची देखो the fractional equivalent of 57.12% approximately तड़े केते ही जिवो तमरो कोना चीना 57.12% ओके तामने कोने गला तमरो 5712 divided by केते ना तमरो this will be 100 यारो percentage कोले 1 by 100 ते मल्टिपलाई करो तो याकू तमेजी तमरों सॉल्ब करिवो तमरों लास्ट को केते ही जिवो देखिवो 357 whole divided by 625 okay so question number 8 केते ही जिवो गला तमरो question number just a second question number 7 question number 8 question number 8 रो correct answer को ही गला ना option number 2 is the correct answer now moving to next question next question कोना ची question number 8 गला question number 9 question number 9 कोना ची okay question number 9 कोना ची 2x-13 2x-11 2x-9 2x-7 are consecutive तो देखो 2x टा सभू बड़े गोटे इभीन नंबर ही ही जिवो जोदी गोटे आमें इभीन नंबर और नंबर तको आमें स्टाइट पूल चुँ तो सभू बड़े आमको कोन मिलीवो ना गोटे और नंबर ही मिलीवो तो question number 9 डा option number 2 is the correct answer okay now moving to next question next question कोन देची देखो okay question number 9 गोला एटा हे गोला तमरो 10 question number 10 कोन ची देखो एली एमिना is playing with the match stick adding one on at each stages and अप्पू on the other hand make a table okay what do what is your observation about the two children in this situation तो देखो in this situation ना में कोन अब्जर्ब कोरिए ना एमिना is only playing and अप्पू is doing mathematics question डेटीके भल से देखा जोनी बस समस्ते question टा सुनी नलोका तर करेक्ट answer ता ही जबा question number 10 डा option number 4 is the correct answer okay now moving to next question next question कोन डेची question number 11 question number 11 कोन ची to be good in mathematics one need to one need to mathematics रे भल्लो करिया रची तो ताको कोन करिया को हबबली पचरी ची तो तर करेक्ट answer कोन ही जबा create and formulate problem through the abstract thinking and logical reasoning so question number 11 option number 2 is the correct answer now moving to next question next question कोन डेची देखा next question अची question number कते गला तुमारो 11 just a second 11 गला इडास गला तुमारो question number 12 question number 12 कोन डेची question number 12 when introducing mensuration a teacher write all the formula on the board before proceeding for the okay this reflect that see follow the approach approach first तुमारो rule करा जाई था देन तुमारो example एडा तुमारो करें गला ना deductive approach so question number 12 रो option number one is the correct answer now moving to next question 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 number 13 question number 13 कोन डेची देखा when recast the radius of a iron road is made 1 4th okay if the volume is remains constant then the new length will become तो देखा आमको first आजिम करूची जे जोडा पूर्णा रोड थी ला तारो let the radius the radius of the road of the road तारो radius केते ना तुमारो आर आउ हाईट देदने मुह आजिम करूची h okay then height जेदी h हुए तेब तारो volume केते ही गला volume will be equals to pi cylinder ते pi r square h correct next नेस्ट करूण देचिना जेते बड़े आंता कोवा में recast करूँ तारो जो 9 रेडियोस्ट ना रेडियोस्ट विल बी केते ही गला तोमारो recast the radius of the iron road is made 1 4th माने करूण 9 रेडियोस्ट केते ही गला r by 4 unit okay तो एवे देखा तो तारो volume केते ही जिवा देन volume will be equals to condition तोमारो volume टा कोवेटिन हो ची v1 ओके नुआ कास्ट कोला पर recast कोला परे v1 v1 केते ही जिवा पाई r1 रो स्क्वेर h1 करेक्ट तो केते ही जिवा पाई r1 जा गरे लेकी परे भी r by 4 रो होल स्क्वेर इन्टू h1 करेक्ट नेक्स्ट बट एकोडिंग टू कोश्चिन कांदी ची तमारो पूरुना volume जेती की थिला नुआ volume टा भी सेम होची सामनेकोण b will be equals to b1 करेक्ट भी जा गरे मुलेकी परेवी पाई r2 h into पाई r2 by 16 into h1 h1 clear तो देखो बोध साइड रू पाई r2 पाई r2 cancel ही गोला तो ड़ा केत्ते ही गोला तमारो 9 टासी ला तमारो h1 will be equals to 16 times h तावनेकोण 9 जेव हाई त्यासीला जेवडेकी तमारो पूरुना ठरू सोडो गुणा अधिको सो देखें तमारो कोणना volume टा इक्वल हबो तो तर करेक्ट आंसर कोण येगला question number 13 दो 16 time of the origin so question number 13 दो option number 2 is the correct answer now moving to next question next question कोणना चीला question number 14 question number 14 कोणना चीला 4 by 16 minus 1 by 8 equals to 3 by 8 6 by 7 minus 2 by 9 equals to 4 by 2 the above represents the work of a student if this error pattern continue the student answer will be 5 answer to 5 by 11 minus 2 by 7 will be तो देखो एटी च्वाडा कोण कोचिना ताको LCM regarding knowledge के नहीं करने के otherwise LCM concept को भल से बुझी नी तो देखो सेवदेट से कोण कोचिना numerator नुमेरेटर रू नुमेरेटर को सबस्टाट कोर देऊची जहेतु तमरेटी सबस्टाक्शन साइज सिम्बल टाची तो से कौन कोला नुमेरेटर रू नुमेरेटर को differentiate कर दला आव दिनोमेनेटर रू दिनोमेनेटर तो कौन लेखिला 4 minus 1 equals to 3 and 16 minus 8 is equals to 8 similarly 6 minus 2 equals to 4 and एटा सिगला तमरो एटा नुमेर 9 टाबड़ाओ ची 9 minus 7 is equals to 2 तो अतराव से बड़ेटर जिदी एरोटर से continue करे तो यारो आंसर तो केते हैस जिवो 5 minus 2 equals to 3 and 7 minus sorry 11 minus 7 is equals to 4 तो करेक्ट आंसर कौने गला so question number 14 दो option number 1 is the correct answer okay now moving to next question next question कौना ची question number कबर आसे ला केते न 15 question number 15 question number 15 कौन देची देखा the value of under root 2 plus root 3 plus 2 minus root 3 is यारो value केते होब बनी से को चाली ची let याको मूँ आजूम करूछी x will be equals to 2 plus root 3 रो whole root अभर plus 2 minus root 3 रो whole root अभर ओके नाउ स्क्वेरिंग ओन बोद साइड बोद साइड रे स्क्वेर कले कौने गला ये टासे जीवाता मरो a square plus a plus b रो whole square कलाखन केते ही जीवाता मरो under root 2 plus root 3 रो whole square plus 2 minus root 3 रो root अभर रो whole square ये प्लॉस अची plus कौने जीवाता मरो 2 into under root 2 plus root 3 into under root 2 minus root 3 correct तो याको मूँ आपोड ये simplify कर दावा कौने जीवाता मरो x square will be equals to 2 plus root 3 plus 2 minus root 3 plus एडा केते ही जीवाता मरो 2 under root रो whole square केते ही जीवाता मरो 4 minus 3 तो अडा केते ही जीवाता मरो root 3 root 3 cancel ही गला तो केते ही जीवाता मरो x square will be equals to 4 6 x square will be equals to 6 किन्दो आंको x रो value दर करते ही ला so x रो value will be under root 6 तो question number 15 दो option number 4 is the correct answer now moving to next question next question कोणा ची question number 16 question number 16 कोणा चीवाता ही देखो the area of a triangle with base okay the area of a triangle with base x unit is equals to the area of a square with side x unit then the altitude of the triangle is equal to केते होबा बली से बचारी चीवाता मरो तो देखो हाप base देखी देखी तमरो x into height height है गला altitude तो आसला h will be equals to कहाँ सोईतो समान होब area of a square with side x तामने कोण area of a square with side x केते ही जीवा इजी equals to x square तो याटी तमरो कोणना x square गोटे x केंसल ही गला so h will be equals to कोणना 2x unit okay तो याट correct answer कोण ही गला 2x so question number 16 दो option number 2 is the correct answer now moving to next question next question कोणना ची question number 17 question number 17 कोणन दीछी देखो the factorization of 2 minus p square minus q square minus 2pq is तो देखो याको आमको कोणना factorize कोणना ची तो कोणना ची question डाम कोणना ची 25 minus p square minus q square minus 2pq करेक्ट तो याटे केते ही गला देखो 25 minus एठीक minus टे कोमन लेकेता है शिला p square plus q square plus 2pq करेक्ट तो कोणना ची तो मरो 25 minus p plus q row whole square तो याको कोणना ची होब आपको प्लस बी इन्टू a minus b तो कोणना ची लाए that means this will be 5 minus p minus q inटू तमरो कोणना 5 plus p plus q उटियो ची ताखो याट फर्स्ट नहीं, so question number 17 दो option number 1 is the correct answer, एडास गला तबर कॉनना, जो question दो दिया हीची, तारो factorize form, okay, now moving to next question, next question कोणा ची देखो, question number 17, question number 17, okay, 17 गला, 17 गला, 18, question number 18, question number 18, question number 18 कोणा ची देखो, which is the greatest among 33 whole 1 by 2 percent, और 4 by 15 percent, और 0.35 percent, तो यहां को देखो, जोदी मुँ सब गड़ा को decimal ले convert को दिये, तो केते हैसे ला, 33 whole 1 by 2 percent, which is equals to, तो नहीं केते हैसे जिवना, 0.335, okay, next, 4 by 15, 4 by 15 को जोदी मुँ decimal ले करूछी, तो केते हैसे ला, 0.25, यह तो decimal ले देहीं ची है, 0.35, तो सब्धों बोड़ो कोट आहे गला, नहीं तमरो 0.35 is the greatest, तो question number 18 दो, option number 2 is the correct answer, तो मैं को भी मेथोड रे यह थींबू decimal कली, तो मैं को भी मेथोड रेस करी कि, तमाय कोड़ा greatest और कोड़ा smallest आरांसे कड़ी पाईगो, now moving to next question, next question कोड़ा ची, question number 20, question number 20 कोड़ा ची, teacher, while discussing problem solving, as an approach to teaching of mathematics, articulate four views, which of the following views, does not, okay, does not, दिच भल से दिखी बो, does not justify the real meaning of this approach, तो ता तर करेक्ट आंसर काण ही जबो, so question number 20 दो, option number 3 is the, just a second, question number 19, okay, question number 19 दो, correct answer हे गोला, कोड़ा न, option number 3 is the correct answer, okay, now moving to next question, next question कोड़ा ची, question number 20, कौण दिची देखो, unit digit of, एटा ची तमारो 13 to the power 2003, okay, तो एटी कते है चीरला देखो, अमारो कोण पचर्ची न, 13 to the power 2003, याको जेते विड़े आमने, मने, solve कोरीबा, तरो unit digit केते है सिबो, unit digit केते है सिब, मने, number system रो, तमरो, इन डिटेल्स रेमों पड़ेजी, unit digit केमतिकी कड़ांती, तो देखो, जदी एको केमतिक, first step कोण थेला, जोड़ा पावार थीवो, ताको, एब इन डिटेल्स रेमों, ओनी, बस step कोड़ा कोई दोची, जदी तम्हें इन डिटेल्स रेमों जाऊंचा, जैसे थी, मैंने, प्लेलिस्ट को पड़ेवो, सित्रे तमरो, math classes थीवोगोटे, सित्रे सम्पू जिन्सा, number system तो आरामभो करी, तमरो, OTT पूरा, शिलाबोस टाको, पूरा, मैने, with theory and question तको, पूरा, discussion कर चीमों, ओके, तो एब देखो, यह को कां कोरतेलू, फर्स्ट, 2, 0, 0, 3, divided by, केते ना, तमरो, 4, कोला खुन वेटे केते हैं जिबो, इस विल गिप्स यू, 13, इंटू, तमरो, केते ही जिबो, कोला है जिला, तमरो, 4, इंटू, 500, प्लस, 3, correct, next, इठी तमरो, रिमेंडर केते है जिला, 13, sorry, रिमेंडर है जिला, 3, तमाने तरो, यूनिट डिजिट ते केते ही जिबो, 13 to the power 3, तो यह को जो दी करा जिबो, तो केते है जिला, 13, इंटू, 13, इंटू, 13, जहां भी आशू, यूनिट डिजिट रेट तो 27, मने आशिबो, तमरो, यूनिट प्लस, रेकते है जिबो, 7, ता बाद रेटी, किछे भी आशू, तो आमको यूनिट डिजिट सही तो कामा थिला, तो केते है जिला, यूनिट डिजिट विल भी, 7, so question number 20 रो option number B is the correct answer now moving to next question next question कौना चे देखा the ratio between length and the perimeter of a rectangular plot is 1 is to 3 next कौना चे देखा देखा what is the just a second बदे question रेपीट हे गला okay एड़ा तुम्मन को हो मर्क रही ला okay next कौन देखा what is the ratio between the length and breadth of the plot एड़ा question रेपीट हे गला आउसरे प्राक्टिस में नो देखी के एड़ा कर दो ओके now moving to next question next question कौना चे देखा smallest number by which 686 00 must be multiplied to get a perfect cube आमको कौन दर करना perfect cube दर कर जते विले भी आमको perfect cube होग की perfect square के तिर मल्टिप्लाइ कोले होगो तो मैं सबुटु best method हे गला तम्हें करना prime factorization method रे कर दो ओके तो देखा या कुझे दिम्मों लेखे कौना चे जिवा तमारो 686 00 this can be written as 2 to the power 3 into 7 cube into 5 square आमको कौन पचर चे ना perfect cube टे होगो देखा या रो पावर 3 अची 7 रो पावर भी 3 अची बट 5 रो पावर के ते योची ना 2 अची जो दिम्मों एथी रे आउगोटे 5 टे मल्टिप्लाइ कर दिये तो के ते आश जिवा एट अच जिवा 5 to the power 3 तो एबे आराम से तरो आमे कोण ना cube root टाड़ी पारिवा सो question number 22 रो करेक्ट आंसर कोण येगोला केते मल्टिप्लाइड करियाको होबा ना 5 टे मल्टिप्लाइ करियाको होबा सो question number 22 रो option number D is the correct answer ना moving to next question next question कोण ची देखा तॉमेटिव असेस्मेंट आफ यूनीट पोटर रोना measurement can be done थ्रो आमे कोण ना सॉमेटिव असेस्मेंट कोर चू ताम ने कोण पिला केते जानी सर्ची तक तो आमे कोरिया नहीं बस तक्वाम को असेस कोरिया रोची तो तर बेश्ट वे कुटा होबना तमारो पेपर पेंसिल टेश्ट सो question number 23 रो option number A will be the correct answer now moving to next question next question कोण ची देखा ए suitable approach to introduce the coordinate geometry in class 9 is throw the use of तो तर correct answer कोण रोना demonstration using the technology integration so question number 24 रो option number A will be the correct answer now moving to next question next question कोण ची देखा आजरो last question the mean of the कहरो कहरो मीन कढ़िया रोची ना median, mod and range of the observation यह जो observation रोची तांकोर मीन कढ़िया रोची तो देखा फर्स्ट यहा कोण आजरे अरेंज करी किटी की लेखी दावा कॉन कोंडिशी ना तमरो 6 6 next हे गला तमरो केते आशची 8 8 आशची तमरो 2 times next 9 केते आशची 9 आशची 1 2 3 times next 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 आशची तमरो 14 यारो केते हैसला तमरो n value will be equals to 8 तो median केते हैस जी बो median median will be equals to काण ना तमरो n by 2 आने फोर्थ पोजिशन आव फिफ पोजिशन रोची तांकोर मीन तमरो काण 8 plus 9 divided by 2 which is equals to 17 by 2 which is equals to 8.5 आशची गला median आशची गला next MOD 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 माने काण जोड रा हाइस frequency थी थी भो सेड आजय गला तमरो MOD एथ रहे देखा 6 रा frequency 2 8 रा frequency 2 9 टे सब तो हाइस time 9 रा frequency 3 आची ता तार MOD केते आशच जीबाना 9 नेक्स्ट, नेक्स्ट कोण अचिना तमरो रेंज, रेंज, रेंज कोण तमरो जोड़ा हाइस सब्टू फ्रिक्विन, स्वरी, हाइस जोड़ा अबजर्वेशन थीवो, माइनस लोइस्ट अबजर्वेशन, तामने कोण एटी केते हैं गोला 14 माइनस 6, which is equal to 8, रेंज अचिको आफ्टी काडिबार कोण थीला, मीन, कहा allá रो कहा रो मीन, मीन, कहा रो नो तमारो median रो, mod रो और रेंज रो, तो median केते हैं अचिकोपला, प्लस, चक्यकोश्य प्लस, रेंज केते हैं चिकुमारो जोडिक्ती अचिकोए ना, 9, प्लस, रेंज केते हैं ये न।, ओके एड़ासी गोला तमारो required answer so question number 25 रो option number C is the correct answer clear समस्तमको आजरो class रो सबुझा पढ़ले ना को संगवान को सब्सक्राइब करिवा सोख लाइक टेमों दो करिवा thanks for watching the video